हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? uh, मेरा नाम कृतिका है और ये है O2 IAS Academy. हम लोग यहाँ पे हिमाचल प्रदेश के current affairs कवर करने वाले हैं। इस सीरीज़ में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आप अलाइड की, एचएस की या और हिमाचल में किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो हिमाचल के current affairs किस तरीके से पढ़ने चाहिए और साथ में ही जो ईयरली कंपाइलेशन है 2023 का, इसको आप कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। क्योंकि जैसे अलाइड आने वाला है, इसमें भी हम लोग देखते हैं कि फोर्टी जो है क्वेश्चंस इसमें से पूछे जाते हैं, current affairs में से पूछते हैं, whereas sixty question Himachal GK में से आते हैं। तो सिक्सटी पूरे स्टैटिक में से नहीं होते, current affairs में से भी होते हैं। इनफैक्ट अगर मेंस की या इंटरव्यू की भी हम लोग बात करते हैं तो current affairs बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। तो इसमें अलग अलग कैटेगरीज है। आज जो हम कैटेगरी देखेंगे वो है art and culture of Himachal Pradesh. 2023 में ऐसे कौन से फेस्टिवल्स हैं जो न्यूज़ में रहे, कोई नई हमने यात्रा निकाली है, कोई कार्निवल मनाया गया है, वही सारी चीज़ें देखेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोग ने एक मैगजीन जो है वो लॉन्च की है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसको डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे इसको पढ़ना है वही मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले इसको डाउनलोड करके इसका प्रिंट आउट निकलवाइए और एक अच्छा सा हाईलाइटर लेके ठीक से बैठ जाना है पढ़ने के लिए। तो एक बार जब भी हाईलाइट कर लोगे और अच्छे से पढ़ लोगे तो नेक्स्ट टाइम जब भी एग्जाम आएगा तो बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हाईलाइटेड टॉपिक्स फटाफट पढ़े और अच्छे से ये आपका प्रिपेयर हो जाएगा। इस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज हैं, अवार्ड रैंक्स इंडेक्स हैं, then agriculture and horticulture है, आ, कोई नई चीज़ हम लोग उगा रहे हैं, आर्ट एंड कल्चर आज हम लोग देखने वाले हैं। तो कुछ न्यूज़ मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे पढ़नी है, बाकी की जो है आप खुद ही पढ़ेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम लोग आर्ट एंड कल्चर की न्यूज़ के साथ में पिछले साल की। 2023 में शुरुआत जो है वो कहाँ से हुई? आपके मनाली विंटर कार्निवल से। तो मैं अक्सर बोलती हूँ कि आप ना अपना एक अलग से कैलेंडर भी बना सकते हो कि कौन से महीने में हिमाचल में कौन से फेयर्स और फेस्टिवल्स होते हैं, वो याद भी हो जाते हैं। हर साल न्यूज़ में हमें उनके बारे में कोई नई चीज़ भी पता चलती है और जो पुरानी वाली स्टैटिक पोर्शन है जो आर्ट एंड कल्चर का वो भी कवर हो जाता है। जैसे कि सबसे पहले विंटर कार्निवल की अगर हम बात करें जो मनाली वाला है, इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या रहेंगी? मेंस के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ें आ जाएंगी कि ऐसी जगह पे हम लोग अपना कल्चर जो है उसको शोकेस करते हैं, हमारी कुजीन्स जो है वो आती हैं, टूरिज्म जो है वो इससे बूस्ट होता है, उसके अलावा आसपास में जो रहने वाले लोग हैं उनके लिए ये बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आता है। ऐसे कार्निवल्स में अक्सर जो नाटी है वो की जाती है, महानाटी, जहाँ पे बहुत सारे महिला मंडल हैं वो मिलकर आते हैं और इस तरीके की जो फेस्टिवल कल्चरल हमारा वैल्यूज़ हैं वो दिखती हैं। फिर आ जाता है इसके स्टैटिक पार्ट, जैसे कि हिस्ट्री क्या है, सबसे पहले कब शुरू हुआ? सबसे पहले शुरू हुआ ये 1977 में। शुरू किसने किया था? उनका नाम था हरनाम सिंह। ये जो हरनाम सिंह हैं इन्होंने Atal Bihari Vajpayee institute of mountaineering and allied sports इसको भी एस्टैब्लिश किया था, ये उसके भी फाउंडर थे। जैसे कि जो लोग इसके इसका लाइसेंस ले लेते हैं ना, वो लोग जाते हैं, जो गाइड बन के जाते हैं माउंटेनियरिंग के लिए, या फिर बहुत सारे लोग जो है जितनी भी पीक्स पे चढ़ते हैं तो सबसे पहले यहाँ से वो अपनी बेसिक सी ट्रेनिंग जो है लेते हैं, ठीक है। तो इसी तरीके की आपकी हिस्ट्री है यहाँ पे। फिर वहाँ पर स्कीइंग कॉम्पिटिशन्स रखे गए और ऐसे ऐसे करके अभी जो है आपका ये जो मनाली का विंटर कार्निवल है ये बहुत ही फेमस है, बहुत से लोग जो हैं यहाँ पर इसको देखने के लिए जाते हैं। नेक्स्ट फिर न्यूज़ थी कि हिस्टोरिक एक टेम्पल है पालमपुर का, उसको उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जा रहा है। अब जब पढ़ोगे इसमें तो बहुत सारी चीज़ें बहुत सारी चीज़ें नहीं पढ़नी। अगर प्रीलिम्स के लिए पढ़ रहे हो तो इतना काफ़ी है, सिर्फ इतना पता होना चाहिए कि माता आशापुरी टेम्पल कहाँ पर है। तो ये कहाँ पर हुआ, ये हुआ आपका पालमपुर की हम लोग बात कर रहे हैं, तो ये हुआ कांगड़ा में। कितना पुराना है तो 600 साल पुराना है। तो ये मोर देन इनफ है पढ़ने के लिए, इसको हाईलाइट किया क्योंकि आगे तो स्टोरीज है, आगे स्टोरीज है कि पांडव जो है अपने अज्ञातवास में थे तो यहाँ पर छुपने के लिए गए थे और फिर काफ़ी टाइम यहाँ पर रहे। अभी जो है इसकी मेंटेनेंस नहीं की जा रही है, तो इसी के ऊपर ये न्यूज़ थी। लेकिन न्यूज़ में हमारे पास पढ़ने के लिए क्या है, एक 600 साल पुराना मंदिर है, माता आशापुरी टेम्पल है और कांगड़ा में है। क्योंकि जब प्रीलिम्स में क्वेश्चन आते हैं तो मैच द फॉलोइंग में आते हैं, फिर हम लोग सोचते हैं कि ये वाला टेम्पल कहाँ से आया। वैसे ही नेक्स्ट आगे हम लोग छोटी काशी महोत्सव, हम लोग जानते हैं कि छोटी काशी कहा जाता है मंडी को। ऐसे करके आपका मंडी है, मंडी में से ऐसे करके जो है ब्यास निकलती है, यहाँ पे उल रिवर है, यहाँ से सुकेती खड्ड आती है, तो यहाँ पे ब्यास के किनारे ये बसा हुआ है, इसी के लिए इसको हम लोग, और बहुत सारे मंदिर हैं तो छोटी काशी कहते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर मनाया गया। किसने ऑर्गेनाइज किया, तो एक एनजीओ है जिसका नाम है स्माइल हिमाचल, तो ये हमें पता होना चाहिए। एक और शब्द आता है इसमें लुड्डी, तो लुड्डी क्या है, वो एक ट्रेडिशनल डांस है डिस्ट्रिक्ट का। तो बस ऐसी सी कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमारे लिए यहाँ पर रहती हैं। फिर आ गया हालड़ा फेस्टिवल। हालड़ा फेस्टिवल जो है, हम जैसे मैं बोल रही हूँ कि कैलेंडर बनाना है, फेब्रुअरी के महीने में मनाया जाता है। लाहौल एंड स्पीति डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग वैलीज में, बहुत सारी वैलीज है। वैलीज के अब नाम जो है यहाँ पे ज्योग्राफी भी साथ में कवर हो जाएगी, जैसे कि गाहर वैली, ये गलती से लिखा गया होगा, ये है रंगोली वैली, रंगोली वैली, तिन्नन तोड़, चंद्रा वैली, तो ये सारी वैलीज के नाम आ जाते हैं। हमें इससे पता चल गया ये लाहौल वैली में है, और मतलब लाहौल एंड स्पीति डिस्ट्रिक्ट में है, और क्या है, और आपका यहाँ पर हालड़ा फेस्टिवल मनाया जाता है। इसके बारे में और पता करना है तो इसमें जो है बड़ी बड़ी टॉर्चेस जो है वो जलाते हैं, उनमें हालड़ा हो करके ऐसे आसपास जो है वो डांस किया जाता है। कहाँ मनाते हैं इसको, पत्तन वैली में। पत्तन वैली किसको बोलते हैं, जहाँ पे आपकी ऐसे चंद्रा आती है, भागा आती है और फिर आगे मिल जाती है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, चेनाब। चेनाब को, चेनाब वैली को हम लोग पत्तन वैली भी कहते हैं। इसको ग्रेनरीज भी कहा जाता है, ग्रेनरीज ऑफ लाहौल, ठीक है जी। पत्तन वैली में जो ट्राइब रहती है उसका नाम है स्वांगला ट्राइब। वहाँ पे हालड़ा फेस्टिवल माघ पूर्णिमा के टाइम पे मनाया जाता है। तो इस तरीके से ये फैक्ट्स जो हैं ये बनते जाते हैं और इनको हम लोग जोड़ते हैं, जब बार बार पढ़ते हैं तो ये याद हो जाते हैं, और यही चीज़ें पेपर में पूछी जाती है, कुछ नई चीज़ें वहाँ पे नहीं पूछते, ठीक।
नेक्स्ट न्यूज़ है हमारे पास में एक, कुल्लू के नौ ऐसे गांव हैं जहां पर फोर्टी टू डेज़ का एक मौन व्रत जो है वो रखा गया। इन गांव के नाम हमें याद होने चाहिए, बहुत याद भी नहीं हो एटलीस्ट आपको हल्का सा आइडिया हो कि ये कहाँ पर हैं। जैसे आ गया गोशाल, सोलांग, शना, कोठी, पालछन, कुलांग है, बुरुआ, ये, और यहाँ पर एक वैली का नाम आ गया उज्झी वैली। तो हिमाचल में ना वैलीज कभी ख़त्म नहीं होती। अगर मैं आपको ऐसे हज़ारों वैलीज भी पढ़ा दूं फिर भी आप बोलोगे कि ये वाली वैली आपने पढ़ाई नहीं। क्यों? क्योंकि पहाड़ जो है छोटी छोटी रेंजेस होती हैं ऐसे करके, वैली एरिया हो गया ये वाला, ये जो है, तो इस तरीके से इतनी सारी रेंजेस हैं कि हर एक जो है वो वैली बन जाती है। तो लेकिन जो भी आप नई न्यूज़ में पढ़ो एटलीस्ट उसको अपनी लिस्ट में ऐड कर लो कि कौन से डिस्ट्रिक्ट में ये आया। ज़्यादा नहीं करना इसके बारे में कि कहाँ पर ये आया। जैसे कि मेंस में इनके ऊपर पूछेंगे कि ये उज्झी वैली जो है इसके क्या फीचर्स हैं, जोग्राफिकल फीचर्स बता दो। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें पता हो, बेसिक सी जेनेरिक चीज़ें लिख लेंगे हम लोग कि इसके पास में से, अब कुल्लू में से आपको पता है कि कौन सी नदी जाती है, नदी का नाम लिख दिया, फर्टाइल एरिया है, आसपास के लोग जो हैं वहाँ पर एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर के ऊपर डिपेंड करते हैं, वहाँ पर हम जेनेरिक चीज़ें लिख लेंगे, लेकिन उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि ये कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में है। ठीक, फिर ये जो हम लोग बात कर रहे हैं कि 42 डेज़ का एक मौन व्रत रखा जाता है, ये गौतम ऋषि के लिए रखा जाता है और इन दिनों में कोई एंटरटेनमेंट नहीं होता, जो मंदिर है उसके दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और उसके बाद में ये काफ़ी टाइम के बाद में जब खोलते हैं तो वहाँ पे मिट्टी जो है वो बिछाई जाती है मंदिर में और उसके ऊपर फूल खिले होते हैं, जो कि एक अच्छा ओमन वहाँ पर माना जाता है। ठीक है जी, ऐसे ही आपकी नेक्स्ट न्यूज़ है काठगढ़ की शिवरात्रि। अब ये न्यूज़ थी क्योंकि हम लोग बोल रहे हैं कि यहाँ पर शिवरात्रि बड़ी मनाते हैं, तो इसको स्टेट लेवल इवेंट बनाना है, बनाया नहीं है पहली बात, बनाना है। काठगढ़ की शिवरात्रि बड़ी फेमस है क्योंकि यहाँ पे ऐसे करके दो शिवलिंग है, शिवलिंग के दो हिस्से हुए हैं, जो छोटा वाला है उनको पार्वती माता बोला जाता है और जो बड़ा वाला है उनको शिवजी यहाँ पर बोला जाता है। काठगढ़ का ये जो मंदिर है इसी को हम लोग बोलते हैं इंदौरा में, कांगड़ा में, यहाँ पे इसको हम लोग बोलते हैं कि यहाँ तक अलेक्जेंडर the great आया था और यहीं से वो जब उसने वापसी करने के बारे में सोचा था कि नहीं अभी बहुत हो गया, बड़ा लंबा ये यात्रा रही है, जंग रही है, तो यहाँ पर आके उसने सोचा था कि अब मुझे आगे नहीं जाना। ठीक है जी, नेक्स्ट आपकी न्यूज़ देखो कि जो हमारे सीएम हैं उन्होंने शिवरात्रि के फेस्टिवल को यहाँ पर इनॉग्रेट किया। अब यहाँ पे आपका कल्चर साथ में रिवाइज होता जाएगा। सबसे पहले ये एक इंटरनेशनल फेयर है, ठीक है, इंटरनेशनल फेयर है, सात दिन का होता है। किसने शुरू किया? तो किसने शुरू किया, इसमें तीन आ जाते हैं हमारे पास में, एक आ जाता है सूरज सेन आ जाता है, अजबर सेन आ जाता है और फिर एक ईश्वरी सेन आता है। तो तीन अलग अलग हमें ऐसे कहानियाँ मिलती हैं कि इनके टाइम पे शायद ये शुरू हुआ हो।
ठीक है जी, सात दिन का है, इंटरनेशनल फेयर है, देव समागम, बहुत सारे देवी देवता आते हैं, पड्डल ग्राउंड में मनाया जाता है और इसमें जो मेन है वो है माधोराय। तो इंटरनेशनल फेयर्स हैं वो तो याद होने चाहिए अच्छे से कि उनमें क्या क्या होता है। हिस्ट्री की हमने बात की तो ये अजबर सेन के टाइम पे बोला गया कि शायद सबसे पहले तब शुरू हुआ। फिर उसके बाद जो है सूरज सेन आए कि इनके टाइम पे शायद जो है शिवरात्रि का ये बड़ा फेयर है वो शुरू हुआ। फिर लास्ट में एक और नाम आता है ईश्वरी सेन का। ईश्वरी सेन की नदौन के किले में बारह साल तक जो आपके महाराजा संसार चंद हैं उन्होंने इनको बंदी बना के रखा था वहाँ पे। तो जब ये वहाँ से छूटे, गोरखास ने इनको छुड़ाया, तो जब ये वापस आए तो अपने डीटी को, जो इनके देवता हैं, उनको शुक्रिया अदा करने के लिए उन्होंने सबको बुलाया था। तो बोला क्या पता तब से ये शिवरात्रि फेयर जो है वो शुरू हुआ। तो सच नहीं हमें पता होता, लेकिन हमें इनके ये सारी चीज़ें जो है पता होनी चाहिए प्रीलिम्स के लिए एज वेल एज मेंस के लिए। तो अगर डिटेल में पढ़ना होगा तो जब इसको डाउनलोड करोगे या प्रिंट आउट निकलवाओगे तो अच्छे से पढ़ लेना, तो मतलब अच्छे से आपका कल्चर भी हो जाएगा। सेम वे में देखो पाँच दिन का एक स्टेट लेवल का फेयर है जो कि कहाँ पर है, बैजनाथ के टेंपल में। भगवान बैजनाथ शिव जी का एक स्वरूप वहाँ पर पूजा जाता है, वहाँ पे पाँच दिन का स्टेट लेवल का शिवरात्रि फेयर होता है। याद रखेंगे, पहली चीज़ है स्टेट लेवल का है, पाँच दिन का है, नोट्स बना लेने हैं, बैजनाथ में है, कांगड़ा में है, ठीक है जी। फिर आ गया कि ये इसकी स्थापना किसने की थी, तो दो मर्चेंट्स माने गए, अहूका और मन्यूका। ये जो है मतलब उस वक्त जो है ऐसे ही कारोबार जो है वो किया करते थे ट्वेल्व ज़ीरो फोर में, तो इन माना जाता है कि इन्होंने वहाँ पर शिला सबसे पहली बार रखी थी, ठीक है जी। तो ये आपका आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अंदर आता है। बैजनाथ में जो है रावण नहीं कभी भी जलाया जाता, गोल्ड स्मिथ जो है वहाँ पर नहीं होते, क्योंकि बोलते हैं कि रावण की वजह से ही भगवान शिव जो है वो वहाँ पर आए थे। नेक्स्ट है हमारा district level fair begins in historic, जो आपका कांगड़ा के इंदौरा में एक और यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं काठगढ़, जो मैंने टेम्पल की बात की वो यहाँ पर है, ठीक है। सेम ही चीज़ें हैं जैसे मैंने आपको बताया, शिवलिंग जो है दो पार्ट में है, शिव और पार्वती एक ही स्वरूप में है। फिर फागली फेस्टिवल आया, फागली फेस्टिवल भी हम लोग पत्तन वैली में मनाते हैं लाहौल की, इसको कुस कहते हैं। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जो हैं, सारे लोग इकट्ठे आते हैं, आग जलाते हैं, इसको बहुत अच्छे से मनाते हैं, डांस किया जाता है, अपनी जो भी वहाँ पर कुजीन्स हैं उनके, उनकी जितनी भी खाने पीने की चीज़ें हैं अच्छी अच्छी ट्रेडिशनल, उनको बनाया जाता है और इसको मनाते हैं। फिर आ गया होला मोहल्ला फेयर। मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे पढ़ना है, अच्छे से खुद आपने खुद ही पढ़ना है बैठ के, हर चीज़ अंडरलाइन करके, ताकि अच्छे से आपको रिवाइज हो जाए। होला मोहल्ला फेयर कहाँ पे मनाते हैं? ऊना डिस्ट्रिक्ट में, एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट आ गया ग्यारह दिन का होता है, ठीक है। तीसरा दिन आ गया कौन से मंदिर या कौन सा ऐसा श्राइन है जहाँ पे मनाते हैं, इसका नाम है डेरा, डेरा बाबा बड़भाग सिंह। बहुत सारे लोग जो है पंजाब वाली साइड से वहाँ पे जाते हैं। अक्सर बोला जाता है कि जैसे काला जादू वगैरह किया होता है तो वो यहाँ पे जाके ठीक हो जाता है, तो बहुत सारे लोग यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर एक डुबकी ली जाती है, वहाँ पे पास में से एक खड निकलती है जिसका नाम है दर्शनी खड, इसको चरण गंगा भी कहते हैं।
ठीक है, तो ये जो है फैक्ट्स होते हैं याद करने वाले कि ऊना में, मड़ी विलेज में, फिर डेरा बाबा बड़भाग सिंह में, दर्शनी खड्ड, चरण गंगा। तो कोई स्टोरी बनानी है स्टोरी बना लो, ऐसे याद हो जाता है तो ऐसे कर लो। हर साल न्यूज़ में आते हैं ये, पक्के हो जाते हैं दो कर साल के बाद में, जब आप दो बार देख लेते हो इनको न्यूज़पेपर से। सबसे ज़्यादा जो आपका पक्का है, चाहे जीएस हो चाहे और चीज़ें हो, वो न्यूज़पेपर से ही होती हैं। सेम वे में होली फेस्ट है, जैसे इस बार ये सारी न्यूज़ जो है बिल्कुल नहीं थी, बिल्कुल नहीं ऐसे थी कि ये तो हम हर साल पढ़ते कि सुजानपुर में होली बड़ी फेमस मनाई जाती है। यहाँ पर मुरली मनोहर मंदिर है एक बहुत ही खूबसूरत, बहुत पुराना, करीब तीन सौ साल पुराना मंदिर यहाँ पर है। और यहाँ पर इस साल जो है सरस फेयर की एक यहाँ पर मेला रखा करेंगे, सरस फेयर, उसको इनॉग्रेट किया गया। लेकिन यहाँ पे एक रिसर्च चल रही है जो कि नेरी में आपका नेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूट है, तो इसमें पता चला कि जो आपके राजा संसार चंद थे, कटोच डायनेस्टी के जो बड़े रूलर हुए, उन वो ना यहाँ पे पहली बार, वो साल में सिर्फ एक बार बाहर आया करते थे और वो तिलक होली खेलते थे। तो ये है 1795 की बात, क्योंकि सुजानपुर तीरा जो है उन्होंने उसकी स्थापना की हमीरपुर में, तो 300 साल पहले की ये बात जो है हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि वो एक साल इसी के लिए सुजानपुर की होली जो है वो फेमस हो गई। तो सेम वे में बाकी बड़ी सारी चीज़ें हैं, ये आप लोग ने पढ़ लेनी है यहाँ पे। जैसे भी आप इसको पढ़ना चाहते हो, देखो सूही फेयर आ गया, ये आपका इंटरनेशनल फेयर है। फिर हम लोग भूरी सिंह म्यूजियम के बारे में पढ़ना है। तो यहाँ पे ये सिर्फ ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये आपका current affairs है, साथ साथ में आपका स्टैटिक पोर्शन जो है वो भी कवर होता हुआ जाता है। तो जब आप आर्ट एंड कल्चर पढ़ोगे आपको उसमें लगेगा कि आप बहुत सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी आती हैं। So I wish you all the very best. ये जो पीडीएफ है ये आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं Telegram channel से हमारे, वहाँ पर ये आपको इजीली अवेलेबल मिलेगी। डाउनलोड कीजिए, प्रिंट आउट निकलवाइए और साथ साथ में पढ़ते जाइए। I wish you all the very best and thank you for watching.